लंबे समय से वेग्यानिक धर्ती के अलावा सौर मंडल के दूसरे ग्रहों पर जीवन की संभावना तलाशने के लिए शोत करते आ रहे हैं। सूरज का चक्कर काट रहे सभी 18 ग्रहों में सिर्फ प्रत्वी ही एक ऐसा ग्रह है जहां जीवन है। इसके अलावा मंगल ग्रह पर जीवन की कुछ संभावना है क्योंकि यहां वायो मंडल की साथ साथ बर्फ की भी मौजूद की है। अपने इस वीडियो के जरीए हम आपको मंगल ग्रह से जुड़ी दिल्चस्प जानकारी देंगे। मंगल ग्रह सूर से दुरी के क्रम में हमारी धर्ती के ठीक बाद चोथे स्थान पर है। हमारे ग्रह की तरह ही मंगल ग्रह भी अपने अक्ष पर जुका हुआ है। मंगल ग्रह सूर का एक चक्कर 686 दिनों में पूरा करता है। इसके अलावा अपनी धुरी पर मंगल ग्रह एक चक्कर धर्ती की तुल्ना में लगभग बराबर समय यानि की 24.6 घंटे में लगाता है। मंगल पर पाया जाता है वायो मंडल। मंगल ग्रह पर वायो मंडल मौजूद है इसमें सबसे जादा लगभग 95 प्रतिशत कारबन डॉय ऑकसाइड, 2.7 प्रतिशत नाइट्रॉजन, 1.6 प्रतिशत औरगन और 0.13 प्रतिशत ऑकसीजन है। इस तरह से धर्ति की तरह ही वहाँ भी अलग-अलग गैसे पाई जाती है। मंगल ग्रह पर वायो मंडल बहुत ही विरल है। क्यूं है जीवन की संभावना? मंगल ग्रह पर वायो मंडल होने के साथ ही पानी की भी पुष्टी हो चुकी है इसके धर्ती से कई मायनों में समानता के चलते ही यहां जीवन के लिए संभाविनाय तलाशी जा रही है मंगल ग्रह से सम्मन्दित शूद में भारत भी बहुत आगी है और वहां के वातवरंट पर शूद कर रहा है अपने पहले ही प्रियास में साल 2014 में भारत ने मिशन मंगल के तहत अपना मंगल यान भेजा था सतालाल हुने की वज़ा से इस ग्रह को लाल ग्रह भी कहा जाता है मंगल ग्रह के हैं दो उप ग्रह मंगल ग्रह के दो उप ग्रह हैं जिनका नाम फोबोस और डिमोस है डिमोस उप ग्रह सो और मंडल का सबसे छुटा उप ग्रह है इसके अलावा मंगल ग्रह पर निक्स ओलंपिया नाम का परवद भी है जो की माउंट एवरेस से तीन गुना ज्यादा बड़ा है देश और दुनिया की हर अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें